Hello friends, welcome to Polytechnic Pathshala. आज हम लोग Hydraulics and Pneumatics का दूसरा चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं। दूसरे चैप्टर का नाम क्या है? Pressure. तो Pressure and Its Measurement, Hindi में क्या बोलेंगे? दाब तथा इसका मापन। ठीक है, Pressure and Its Measurement, दाब तथा इसका मापन हम लोग पढ़ेंगे। ठीक, तो इसको कैसे पढ़ेंगे समझते हैं हम लोग, शुरू करते हैं। देखिए, तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि Pressure क्या होता है, यानी दाब क्या होता है। Pressure अर्थात दाब क्या होता है। ठीक, तो दाब क्या होता है? दाब का परिभाषा ऐसे देते हैं कि किसी तरल द्वारा, ये ध्यान रखिएगा, दाब कभी भी सॉलिड में, सॉलिड के में के, के केस में नहीं परिभाषित है। दाब हमेशा तरल के केस में यानी फ्लूइड के केस में यानी कि लिक्विड या गैसेज के केस में ही परिभाषित है। तो किसी तरल द्वारा एकांक क्षेत्रफल पर लगाए गए अभिलंबवत बल को यानी नॉर्मल फोर्स को हम लोग दाब कहते हैं। ठीक है, तो क्या किसी तरल अर्थात कि फ्लूइड द्वारा एकांक क्षेत्रफल अर्थात हो गया यूनिट एरिया पर लगाए गए नॉर्मल फोर्स यानी कि अभिलंबवत नॉर्मल फोर्स को दाब अर्थात Pressure कहते हैं। इसे स्मॉल पी या कैपिटल पी से दर्शाया जाता है। ठीक है, अतः गणितीय रूप में यानी मैथमेटिकली क्या हुआ, Pressure P is equal to होगा स्मॉल पी या स्मॉल पी से ही हम ज़्यादातर डिनोट करते हैं। ये हो गया नॉर्मल फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। जैसे बात करते हैं कि मान लीजिए एक बाल्टी में आप पानी रखते हैं, ठीक है, तो बाल्टी के तली पर, तली है ना, तली एक एरिया लीजिए, उस पर जो लगाया गया दाब होगा पानी द्वारा, वो होगा कि उस पर लगने वाला बल, ठीक है, बाल्टी के तली पर लगने वाला बल वो होगा भार के कारण, ठीक है, एमजी के कारण, अपर यूनिट एरिया ऐसी, यानी कि उसमें एरिया से आप क्या कर दीजिए, उसके तली के एरिया से क्या कर दीजिए, भाग दीजिए, तो आपको मिल जाएगा Pressure का मान, ठीक है। तो मतलब भार है एमजी, वहाँ पे एमजी जो है बाल्टी में जो पानी है उसका एमजी यानी कि उसका भार ही तो बल के रूप में वहाँ पर कार्यरत है, वहाँ पे बल वही है, अब बटे एरिया दे दीजिए तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। तो अब यूनिट क्या होता है, इकाई क्या होता है, Pressure यानी दाब का यूनिट क्या होता है, तो फोर्स का होता है न्यूटन और इसका होता है मीटर, तो एसआई यूनिट होता है आपका न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। एमकेएस में होता है kilogram force per metre square. Normally kilogram force per centimetre square एक यूनिट यूज करते हैं, ये भी होता है, ठीक है। अब कह दें आपको ऐसे मेनली एसआई यूनिट यही है। अब उसके बाद बात करते हैं some other units of pressure, दाब के कुछ अन्य मात्रक। कुछ अन्य मात्रक में एक है kilogram force per centimetre square. Actually में ये किसके बराबर होता है, हाँ, kilogram force per centimetre square. तो ये कितने पास्कल के बराबर होगा, एक kilogram force per centimetre square. इसको एक्चुअली में इसको पास्कल भी कहते हैं। दाब का यूनिट क्या होता है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या पास्कल, यही एसआई यूनिट है, ठीक है। और एक kilogram force per centimetre square कितने के बराबर होता है, क्योंकि ये भी पूछा जाता है, तो किलोग्राम फोर्स एक्चुअली में होता है नाइन पॉइंट एट वन, तो अप्रॉक्सीमेटली आप इसको टेन ले सकते हैं, ठीक है। और जब सेंटीमीटर स्क्वायर को बदलेंगे तो दस के घात माइनस चार यहाँ पे मीटर स्क्वायर होगा, तो ऊपर आके क्या हो जाएगा, दस के घात पाँच अप्रॉक्सीमेटली पास्कल के बराबर होता है या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। एक और यूनिट है एक बार, तो एक बार एग्जैक्टली दस के घात पाँच पास्कल के बराबर होता है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि one K G kilogram force per centimetre square approximately बराबर है एक पास, एक बार के, ठीक है। ये कुछ मात्रक हैं, इनको ध्यान रखना है आपको, ठीक है। इसके अलावा कुछ बड़े यूनिट भी हैं इसके। एक होता है मेगा पास, किलो पास्कल। तो किलो पास्कल, एक किलो पास्कल में दस के घात तीन पास्कल होगा, यानी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। एक होता है मेगा पास्कल यानी एम पी ए, ये होगा दस के घात छः पास्कल के बराबर। एक होता है गीगा पास्कल यानी जी पी ए, ये होगा दस के घात नौ पास्कल के बराबर। तो ये कुछ यूनिट हैं, ठीक है। बार हो गया, ठीक है, और मेगा पास्कल हो गया, किलो पास्कल हो गया, गीगा पास्कल हो गया, kilogram force per centimetre square हो गया, हाँ, बस ये यूनिट है, ठीक है। अभी हेड क्या होता है, हेड के बारे में आगे बताएंगे, यानी दाब शीर्ष क्या होता है, शीर्ष क्या होता है, इसके बारे में आगे बताएंगे, तो वहाँ पे हम लोग देखेंगे और भी चीज़ें हैं। तो ये हो गया हमारा दाब क्या होता है। अब किसी तरल में यानी किसी फ्लूइड में दाब जो है वो कैसे बदलता है, उसका कुछ बेसिक रूल है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, कुछ ये देखिए आपके सिलेबस में नहीं, लेकिन ये बताना जरूरी है आपको, और ये नहीं जानेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक। तो जैसे कि कोई अगर ऐसे फ्लूइड है, गेज प्रेशर तो पहले ही बताना पड़ेगा ना, तब नहीं समझ में आएगा। चलिए अभी अभी रहने देते हैं, अभी इसको बंद करते हैं, अभी इसको बाद में बताते हैं, पहले कुछ और चीज़ें बताएं। अब देखिए दाब के प्रकार हैं या फिर कॉन्सेप्ट है, मतलब तरीके हैं। कहने का मतलब दाब का एक पैमाना होता है, स्केल। तो कहीं कहीं पे आपको लिखा होगा दाब के प्रकार और कहीं कहीं लिखा होगा स्केल, यानी कि मा, मा पैमाना, पैमाने। तो हम स्केल ऑफ प्रेशर आप कह लीजिए, चाहे आप दाब के प्रकार कर लीजिए, यानी टाइप्स ऑफ प्रेशर कर लीजिए। तो देखिए ये जो होता है एक्चुअली में <clears throat> तीन तरह का, या फिर मेनली कहें तो दो ही तरह का। एक होता है गेज प्रेशर और एक होता है एब्सोल्यूट प्रेशर।
हिंदी में इसको गेज दाब कहते हैं, इसको हिंदी में परम दाब कहते हैं, परम दाब या निरपेक्ष दाब। ठीक है, ये दो तरह का होता है गेज, एक पॉजिटिव गेज प्रेशर, धनात्मक गेज दाब या सिंपली गेज दाब भी कहते हैं, और एक होता है नेगेटिव, इसको बोलते हैं ऋणात्मक गेज दाब या निर्वात दाब भी बोलते हैं, इस इंग्लिश में बोलते हैं वैक्यूम प्रेशर। ठीक है, तो <clears throat> या एक और नाम है चूसण दाब, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सक्शन प्रेशर। लेकिन इन सबको, इसको शुरू करने से पहले कि गेज दाब क्या होता है, एब्सोल्यूट प्रेशर क्या होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव गेज प्रेशर क्या होता है, सबसे पहले हमको समझना होगा कि वायुमंडलीय दाब क्या होता है। ठीक है, यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है। ठीक है, तो <clears throat> सबसे पहले जानते हैं हम लोग यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर, हिंदी में क्या कहते हैं, वायुमंडलीय दाब। वायुमंडलीय दाब क्या है इसको समझते हैं। तो वायुमंडल है ना, हमारे अर्थ पर, पृथ्वी पर क्या है, पूरा वायुमंडल है। तो वायुमंडल में क्या है, हवा है, हवा का क्या है, कुछ भार है, वायुमंडल का भार, ठीक है ना। तो कहेंगे वायुमंडल का भार यानी कि वेट, जो ये एटमॉस्फेयर का वेट है पृथ्वी के सतह पर, सतह पर जो दाब लगाता है जो दाब लगाता है यानी जो प्रेशर लगाता है उसे वायुमंडलीय दाब यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहते हैं। ठीक है, तो क्या है कि वायुमंडल का एक वेट है और वो जो पृथ्वी पर लगाता है दाब उसे क्या कहते हैं, मतलब उसका भार पर यूनिट एरिया, जहां भी आपको निकालना है वहां पे पर यूनिट एरिया से क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए, तो वो दाब कहलाता है। लेकिन अब यहाँ पे हम एक चीज ये जानेंगे कि परंतु, परंतु कहें या वैसे ही कहें, पृथ्वी पर समुद्र तल के सतह पर लगने वाला वायुमंडलीय दाब स्टैंडर्ड यानी कि मानक एटमॉस्फेरिक यानी कि वायुमंडलीय प्रेशर अर्थात दाब कहलाता है। इसे वन, इसे एटीएम से प्रदर्शित करते हैं, यानी कि एटीएम से प्रदर्शित करते हैं। एटीएम जहां लिखा होगा इसका मतलब है कि वायुमंडलीय दाब कहां पर, स्टैंडर्ड वायुमंडलीय दाब यानी कि मानक, मानक वायुमंडलीय दाब स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, वो कहाँ पर होता है, समुद्र तल के सतह पर जो लगता है, है ना, समुद्र तल के सतह पर जो दाब लगाया जाता है, जो समुद्र तल है पूरा उसके सतह पर जो दाब लगता है उसको स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोलते हैं। और उसका जो मान है वो एक, एक एटीएम कहलाता है। एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर बराबर होता है एक सौ एक तीन दो पाँच, पास्कल, पास्कल या फिर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। इसी तरह से क्या होगा, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होगा, एक सौ एक दशमलव तीन दो पाँच किलो पास्कल के बराबर होगा। इसी प्रकार जो होगा एक दशमलव जीरो एक तीन दो पाँच बार के बराबर होगा, है ना, क्योंकि दस के घात एक पास्कल में कितना होता है, दस के घात पाँच बार होता है, तो दस के घात, अब उसको पास्कल को बार में बदलना पड़ेगा तो दस के बाद पाँच से डिवाइड करना पड़ेगा, दो दो चार एक पाँच, इतने बार के बराबर होता है। इसी प्रकार अगर बाकी यही तो हो गया। अगर बात करें इसी प्रकार कुछ और चीज़ें, जैसे कि कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी दाब को फ्लूइड कॉलम में व्यक्त किया जाता है, आगे बताएंगे उसका क्या मतलब है। तो वो होता है कि 760 M M of H G column के बराबर होता है वायुमंडलीय दाब। यानी कि आ, एक क्या लीजिए, पतली सी नली में, पतली सी नली में अगर आप एच जी कॉलम लेते हैं कितना, पतली सी एक नली में क्या लेते हैं आप, आ, वो लेते हैं एच जी यानी कि पारा लेते हैं, और वो 760 एम एम का पारा लेते हैं, तो 760 एम एम जो होगा वो कितने दाब को बताएगा, तो जो नीचे पत-, तली पर जो दाब लग रहा होगा वो कितना लग रहा होगा, सात, एक वायुमंडलीय दाब लग रहा होगा। अगर वो क्या है, पारा है, क्या है, पारा है। तो एच जी कॉलम यानी एच जी का सात सौ सात, सात सौ साठ एम एम स्तंभ, पारे का सात सौ सात, ए, सात सौ साठ एम एम स्तंभ एक बार प्रेशर, ए, सॉरी, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर एक एटीएम को दर्शाता है। इसी प्रकार अगर पानी के टर्म में कहें तो दस दशमलव तीन तीन मीटर होना चाहिए ऑफ वाटर कॉलम। ये सब क्या है आगे बताएंगे अभी ये, ठीक है, तो वहाँ पे समझ में पूरी तरह से आ जाएगा, अभी के लिए बस थोड़ा सा बस इसको रहने दीजिए, ठीक। तो इस तरह से वायुमंडलीय दाब को बताया जाता है। अब बात करते हैं हम लोग अभी जो हम लोग क्लासिफाई किए थे कि गेज प्रेशर क्या होता है। तो गेज प्रेशर, तो नॉर्मली जो प्रेशर जो मापा जाता है यानी दाब का मापन किया जाता है वो प्रेशर गेजेस द्वारा किया जाता है। यानी दाब का मापन सामान्यतः, ठीक है, वो प्रेशर गेजेस द्वारा किया जाता है और प्रेशर गेजेस द्वारा किया गया दा-, मापा गया दाब क्या कहलाता है, गेज दाब कहलाता है। तो इतना पहले परिभाषा में लिख लेंगे, उसके बाद लिखेंगे गेज प्रेशर में, उसके बाद क्या लिखेंगे यानी गेज दाब में जितना बताए उसके बाद क्या कि गेज दाब वायुमंडलीय दाब को रेफरेंस यानी कि संदर्भ, हिंदी में क्या बोलेंगे, संदर्भ मानकर मापा जाता है। यानी कह सकते हैं दूसरे शब्दों में कि वायुमंडलीय दाब को संदर्भ मानकर, यानी उसको जीरो मानना है, उसको संदर्भ मानकर रेफरेंस मानकर मापा गया दाब गेज दाब कहलाता है। ठीक है, इस प्रकार यदि दाब वायुमंडलीय इस प्रकार गेज दाब यानी गेज प्रेशर धनात्मक या ऋणात्मक दोनों हो सकता है। कैसे हो सकता है? क्योंकि आप वायुमंडलीय दाब को रेफरेंस मान रहे हैं तो वायुमंडलीय दाब से कम दाब भी होता है। तो अगर आपका गेज दाब मतलब अगर वायुमंडलीय दाब से कम दाब रहेगा तो गेज जो रहेगा वो नेगेटिव प्रेशर दिखाएगा। वो क्या दिखाएगा? नेगेटिव, क्योंकि उस पर नेगेटिव स्केल भी होता है, अपोजिट डायरेक्शन में भी होता है, आ, मतलब पॉजिटिव की ओर भी उसका स्केल बना होता है, नेगेटिव में भी स्केल बना होता है। तो क्या दिखाएगा? दोनों हो सकता है, पॉजिटिव या नेगेटिव दोनों हो सकता है। पॉजिटिव गेज दाब को, गेज प्रेशर को क्या कह सकते हैं हम लोग, अभी बताया ही कि इसको पॉजिटिव मतलब जो पॉजिटिव गेज प्रेशर पॉजिटिव ही होगा, और नेगेटिव गेज प्रेशर को और क्या क्या कह सकते हैं आप लोग लिख लेंगे उसी हिसाब से, ठीक है। नोट्स तो आपको दिया ही जाएगा, तो अभी लेकिन अभी से नहीं चिल्लाने लग जाइएगा कि नोट्स दीजिए नोट्स दीजिए, अभी अपने से नोट्स बनाइए, ठीक है, लेकिन नोट्स आपको मिलेगा। तो नेगेटिव गेज प्रेशर क्या हो सकता है? नेगेटिव गेज प्रेशर को और गेज प्रेशर का और नाम है क्या है? सक्शन प्रेशर, ठीक है, या फिर वैक्यूम प्रेशर। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? चूसण दाब बोलते हैं, और इसको क्या बोलते हैं? वैक्यूम का क्या होता है? निर्वात दाब बोलते हैं, ठीक है। तो ये सभी टर्मिनोलॉजी है। अभी, अभी जो है ना, अभी आपको और अच्छे से समझाएंगे इस गेज दाब का असली मतलब क्या है, मतलब स्केल बना के समझाएंगे, क्योंकि अभी एक चीज और बात करते हैं, क्योंकि इसके बाद बात करेंगे एब्सोल्यूट प्रेशर। एब्सोल्यूट यानी परम दाब जो भी बताए थे, तो अब यहाँ पे बात करते हैं एब्सोल्यूट प्रेशर यानी कि परम दाब या निरपेक्ष दाब। तो क्या बोलेंगे, एब्सोल्यूट वैक्यूम यानी कि निरपेक्ष या परम निर्वात। परम निर्वात का क्या मतलब है कि बिल्कुल अगर एक टैंक में मान लीजिए कोई हवा है या कुछ भी हवा ही है, तो उसको क्या कर दीजिए, उस हवा को एक सक्शन पंप के माध्यम से, सक्शन पंप जो होता है क्या करता है, हवा को टैंक से बाहर निकालता है, पूरे हवा को निकाल लीजिए, और जब पूरे हवा को निकाल देंगे तो एक भी मॉलिक्यूल उसमें नहीं बचेगा हवा का। अब जब एक भी मॉलिक्यूल नहीं बचेगा तो वहाँ पे जो दाब होगा उसी को एब्सोल्यूट वैक्यूम प्रेशर बोलते हैं, एब्सोल्यूट जीरो प्रेशर बोलते हैं, ठीक है ना। वो क्या है, परम शून्य दाब है। जब कोई भी मॉलिक्यूल नहीं होगा तो दाब जीरो होगा ही वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे बल लगाने के लिए कोई है ही नहीं, उसको हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट वैक्यूम। तो परम निर्वात यानी एब्सोल्यूट वैक्यूम या एब्सोल्यूट जीरो प्रेशर को संदर्भ यानी कि परम निर, परम शून्य दाब, ये क्या है हिंदी में, परम शून्य दाब। देखो हम हिंदी पढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन केवल हिंदी पढ़ोगे तो कुछ सीख नहीं पाओगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा इस पढ़ाई का, ठीक है, क्योंकि आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि हिंदी भाषा खराब है, लेकिन इंजीनियरिंग में अगर आप इंग्लिश नहीं सीखेंगे तो फिर आपके पढ़ने से कोई फ़ायदा होगा नहीं ना, आप जो है ना आप <clears throat> अगर बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है तो अलग बात है, अगर आपका आइंस्टाइन का दिमाग है तो आपको पता ही है कि आपको अंग्रेजी भी आती होगी, ठीक है, क्योंकि उतना अगर आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आप हैं तो हिंदी आएगी और इंग्लिश भी आएगी, तो आप कहते हैं कि हमको हिंदी पढ़ना पड़िए भाई, कोई बात नहीं, लेकिन इंग्लिश अगर आपको आती है तो ठीक है, तभी ठीक है, अदरवाइज आप जॉबलेस रह जाएंगे, आगे न बीटेक कर पाएंगे, कुछ नहीं हो पाएगा, फिर क्या करोगे, फिर बैठ के रोना। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि इंग्लिश भी सीखो। तो एब्सोल्यूट जीरो प्रेशर को एब्सोल्यूट वैक्यूम, हम भी हिंदी मीडियम से पढ़े हुए हैं, ठीक है, तभी इतना अच्छा हिंदी, इतने अच्छे से हिंदी भी बताते चल रहे हैं। एब्सोल्यूट प्रेशर यानी परम दाब, एब्सोल्यूट वैक्यूम यानी कि परम निर्वात अथवा परम शून्य दाब को रेफरेंस यानी कि संदर्भ मानकर मापा गया। अभी ये पूरी बात अभी समझ में आएगी, अभी बस आप डेफिनेशन समझ लीजिए कैसे डेफिनेशन लिखना है, क्योंकि आपको दुनिया भर का डेफिनेशन लिखना होता है, तो डेफिनेशन कैसे लिखना है ये समझ लीजिए। मापा गया दाब यानी एब्सोल्यूट वैक्यूम को जब आप रेफरेंस मानेंगे तो उसको मा, मा, रेफरेंस मानकर मापा गया दाब परम दाब कहलाता है, यानी कि एब्सोल्यूट प्रेशर कहलाता है। अब परम शून्य, परम दाब कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता, नेगेटिव नहीं हो सकता, ये ध्यान देंगे, ये कभी नेगेटिव नहीं हो सकता है, शून्य हो सकता है, जीरो हो सकता है, लेकिन जो गेज प्रेशर हो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकता है और जीरो भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि अब जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होगा तो गेज जो दिखाएगा वो जीरो दिखाएगा, ठीक है। अब इन दोनों चीज़ों को समझ लेते हैं, और ये ऋणात्मक gauge, negative gauge, positive gauge यानी सक्शन प्रेशर, वैक्यूम प्रेशर, इसका क्या मतलब है समझते हैं। तो स्केल बनाते हैं, वहाँ पे समझते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए ये हमारा रेफरेंस है जो कि एब्सोल्यूट वैक्यूम है, ठीक है। ये हमारा क्या है, ये लाइन एब्सोल्यूट जीरो प्रेशर को दिखाता है, और एब्सोल्यूट जीरो प्रेशर मतलब कुछ नहीं, समझ लो कोई भी चीज नहीं है वहां पे, ठीक है, जैसे स्पेस में होता है, यानी ये एब्सोल्यूट वैक्यूम को दिखाता है, यानी कि निरपेक्ष निर्वात या परम निर्वात को दिखाता है। अब ये रेफरेंस है और यहाँ पे हमारा प्रेशर दिखाया गया है। अब यहाँ पे बात करते हैं हम लोग, ये हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, अब ध्यान से समझना, एक और चार्ट बनाते हैं यहाँ पे, वही चीज़ लेके, बिल्कुल सेम है, यहाँ पे ही वही है, ठीक है, और ये भी वही है। ये क्या है, पी ए टी एम यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये भी प्रेशर क्या है, ए टी एम यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी वायुमंडलीय दाब। अब क्या करता है, कोई, कोई आता है, कोई मापने वाला आदमी है, ठीक है, वो क्या करता है, अपना जो है वो <clears throat> मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट लेता है, गेज, जो प्रेशर गेज जिसको कहते हैं, ठीक है, आगे बताएंगे हम लोग, आगे हम बताएंगे कि कैसे प्रेशर मेजरमेंट किया जाता है, उसके क्या-क्या युक्तियां हैं, मतलब क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट्स के द्वारा मेजर किया जाता है। तो वो गेज सिंपली जानिए कि गेज जो प्रेशर होता है प्रेशर गेजेस के द्वारा मापा जाता है, वो मापता है और कुछ उसको बताता है, ठीक है, उसका यहाँ पे आता है, ठीक है, यानी जो दाब है वायुमंडलीय दाब से ज़्यादा है, तो ये कहलाएगा यहाँ से यहाँ तक का मापन, यहाँ से यहाँ तक का, ये कहलाएगा पॉजिटिव गेज Pressure या सिंपली गेज प्रेशर। तो इतना गेज प्रेशर है, जैसे जितना भी यूनिट ऊपर चढ़ा होगा उतना, ठीक है। अब, अब इसमें तब एब्सोल्यूट प्रेशर क्या है, यहां से लिया गया, जो जीरो से एकदम लिया गया, ये जो होगा ये कहलाएगा एब्सोल्यूट प्रेशर यानी कि परम दाब या निरपेक्ष दाब। तो ये निरपेक्ष दाब है और ये जो इतना मान केवल बताएगा जो, और वो जो प्रेशर गेज होता है केवल इतना ही मान बताता है, वो जो मान बताएगा वो क्या बताएगा, पॉजिटिव गेज प्रेशर। ये पॉजिटिव में बताएगा और बताएगा कि मतलब ये मान लीजिए कि अगर ये मान लीजिए एटमॉस्फेरिक प्रेशर 101 आप लोग पढ़ ही चुके हैं कितना होता है, एक बार होता है, मान लीजिए छह बार पर बता रहा है, तो एक बार क्या वो उसमें केवल एक बार वो एक बार का सुई घूमेगा, ठीक है। प्रेशर गेज में देखने पर आप लोग कहाँ देखे होंगे, जहाँ इस प्रेशर गेज को देखे होंगे जब आप बाइक में हवा भरवाते हैं तो वहाँ पे एक लिया होता है, जो मैकेनिक होता है वो लिया होता है हाथ में, वही प्रेशर गेज होता है, ठीक है, जिससे आपका एयर का प्रेशर मेजर करता है टायर में, ठीक। अगर सुई उल्टी दिशा में घूम गई तो कुछ ऐसा होगा, और वो जो दिखाएगा यहाँ से यहाँ तक का दिखाएगा, मीन्स इस डायरेक्शन में, ध्यान से समझिएगा, इस डायरेक्शन में, डायरेक्शन भी दिखा देते हैं, ये सही नहीं है, ये ऐसे डायरेक्शन में, ये हो गया हमारा पॉजिटिव और ये ऊपर की ओर हो गया एब्सोल्यूट। अब ये जो होगा वो होगा नेगेटिव गेज प्रेशर, ठीक है, ये हो गया नेगेटिव गेज प्रेशर। मीन्स कहने का मतलब यहाँ पे छह बार वो दिखा रहा था, ठीक है, या जितना भी बार दिखा रहा था, मतलब एक बार होता है ये, लगभग लगभग एक बार होता है वायुमंडलीय दाब, तो पांच बार, पांच मतलब पांच बार घूम गया। यहाँ पे क्या है, माइनस में दिखाएगा, माइनस में जो भी होगा, मीन्स अगर मान लीजिए दो यूनिट नीचे गिरा है तो एक बार से नीचे दो यूनिट यानी माइनस में दो बार दिखा, ठीक है। अगर बार एक एक यूनिट यहाँ पे अगर हम पैमाना मान रहे हैं तो बस इसको भूलिए, अभी छोड़िए, जब हम सवाल करेंगे तो वहाँ पे आपको सब चीज़ें समझ में आ जाए। तो यहाँ पे हो जाएगा जो नीचे की ओर मेजर किया गया, यहाँ से नीचे नेगेटिव में जितना नीचे आया, जितना सुई, वो नेगेटिव गेज प्रेशर, लेकिन यहाँ पे एब्सोल्यूट प्रेशर ये होगा, यानी परम दाब ये होगा। तो ये वैक्यूम प्रेशर यानी कि निर्वात दाब है या नेगेटिव ऋणात्मक गेज प्रेशर है, ठीक है, ये है, और ये हमारा आ, परम दाब यानी एब्सोल्यूट प्रेशर, ठीक।
तो ये डिफरेंस है पॉजिटिव गेज प्रेशर और नेगेटिव गेज प्रेशर में। देखो तो गेज प्रेशर आप देख ही रहे हैं कि इसके संदर्भ में मापा जा रहा है, इसके संदर्भ में लिया जा रहा है, इतना ही रीडिंग लिया जाएगा, इसमें इसके संदर्भ में नीचे की ओर इतना रीडिंग लिया जाएगा, यानी नेगेटिव में। लेकिन जो एब्सोल्यूट प्रेशर का होगा उसका इससे रीडिंग, तो एब्सोल्यूट प्रेशर का कोई मेजरमेंट करने वाला इंस्ट्रूमेंट नहीं है, इतना आपको बता दें, कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट नहीं है जो मेजर कर पाए। तो एक्चुअली में जो भी मेजर होता है, एक्चुअली में फिजिकली जो हम मेजर कर पाते हैं वो हमेशा गेज प्रेशर होता है। तो गेज प्रेशर आप मेजर कर लेते हैं, उसके बाद बाकी क्या कर लेते हैं, वायुमंडलीय दाब आपको पता ही है, यहाँ पे क्या बन जाता है, फार्मूला बन जाता है। यहाँ पर ये फार्मूला बनेगा कि एब्सोल्यूट प्रेशर बराबर क्या होगा। देखिए एब्सोल्यूट प्रेशर को हम ऐसे डिनोट करते हैं पी ए बी एस से, निरपेक्ष दाब बराबर होगा यहाँ पे P atmospheric plus P gauge, P G A U G E लिखिए चाहे पी जी सिंपली कहीं कहीं लिखा होता है। तो ये फार्मूला बना पी एब्सोल्यूट, ये फार्मूला याद रखना है। और यहाँ पे क्या बना, पी एब्सोल्यूट जो एक्चुअली में होगा वो होगा पी एटमॉस्फेरिक, है ना, यही एब्सोल्यूट है। तो क्या करेंगे, वायुमंडली में से इतना घटा देंगे तो हमको ये मिल जाएगा कि नहीं। और इसमें क्या है, ये टोटल एब्सोल्यूट है तो वायुमंडलीय दाब में इतना जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, वायुमंडली में से क्या कर लेंगे, गेज को घटा लेंगे। तो इस तरह से ये फार्मूला बनता है। जब नेगेटिव गेज प्रेशर पता हो तो एब्सोल्यूट प्रेशर ऐसे, परम दाब ऐसे निकाल लेते हैं, और अगर आपको पॉजिटिव गेज प्रेशर पता हो तो आपको एब्सोल्यूट प्रेशर ऐसे निकालना। तो दोनों को मिला के एक फार्मूला बनता है, पी ए बी एस बराबर पी एब्सोल्यूट बराबर P atmospheric plus minus P gauge. Depend करता है, अगर गेज धनात्मक है गेज प्रेशर तो प्लस लेंगे, और गेज प्रेशर अगर ऋणात्मक है तो माइनस लेंगे। ये हमारा जो हो गया फार्मूला, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पूरा प्रेशर के बारे में, ठीक है। अभी प्रेशर के बारे में कुछ और चीज़ें भी हैं बाकी जो है हम बताएंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।